हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ important stock के बारे में defense, railway, power sector और उसी के साथ साथ कुछ important shares के बारे में discussion करेंगे जो कि यहाँ पर आने वाले time में कुछ बड़े moments के लिए तैयार हो सकते हैं अभी के time दोस्तो यहाँ पर PSU shares में हमें बहुत ज़्यदा हल चल देखने को मिल देए maximum retail investors की जो holding है दिल्चसपी है वो PSU की तरफ बढ़ रही है तो PSU में कौन सा sector जो है वो हमें अभी के time choose करना चाहिए वो भी देखेंगे और कौन सा sector में अभी profit booking अवाइड करना चाहिए वो भी जानेंगे तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ये वीडियो only for education view के असाब से हैं वीडियो में influence होके कोई भी decision नहीं लेना है अभी के time अगर मैं बात करूँ दोस्तों सबसे पहले अगर मैं sector की बात करूँ तो दोस्तों मुझे मेरे इसाब से कही न कहीं defense में एक बड़ी rally आ चुकी है तो defense में यहाँ पे सिरफ दो चीजे हो सकती है changes के इसाब से अगर मैं बात करूँ तो total 100% होता है 100% में अगर मैं आपको बताँ तो 50% कहीं न कहीं मुझे ऐसा लग रहा है 50 to 70% 80% तक मुझे ऐसा लग रहा है कि defense यहाँ तो गिरेगा या फिर एक range पे consolidate करेगा 20% changes यह है कि यहाँ से थोड़ा उपर जा सकता है बट गिरने के chances मुझे थोड़े ज़्यादा लग रहा है और consolidation के ज़्यादा लग रहा है अगला stock अगला chance है railway में railway में दोस्तों यहाँ पे मुझे क्या लग रहा है यहाँ पे मुझे तेजी की अगर मैं बात करूँ न तेजी के chances almost यहाँ पे 30% 40% लग रहे है पर consolidation के जो chances से budget तक वो यहाँ पे कही न कहीं मुझे 50% तक के लग रहे है अगला है power sector जिसमें यहाँ पे आपके आते है SJVN, NHPC, ERA वगरा इन में मुझे यहाँ पर क्या लग रहा है कि budget तक एक अच्छा moment में भी दिख सकता है जहाँ पे मेरा chances से कि 60-70% एक upside move दिख सकता है बागी 30% कहीं न कहीं हो सकता है consolidation भी देखने को मिले levels यहाँ पे हम देख लेते कौन से levels हमारे लिए important रहेंगे DCX में almost हमने अच्छा profit किया 360 की अपनी buying थी 440 पे निकले अच्छा benefit निकाला हमने यहाँ से बड़ा order मिला था company को DCX में important support है 415 का अगर 415 के नीचे निकला तो यह जो gap है ना इस gap को company feel करेगी और again 390 पे आएगी और वो 390 हमारे लिए अच्छा buying zone हो सकता है अगला stock है HL HL में momentum अभी भी strong है पट यहाँ पर important support है वो है 5300 रुपे में भी अगर stock 5450 के नीचे गया तो 5300 रुपे के levels दिखा सकता है क्या बड़ा crash दिखेगा बड़े crash के मुझे थोड़े changes कम लगते है stock में क्या होगा कि इस परकार से selling आके again reversal दिख सकता है बड़ important है कि यहाँ पर stock बस आपके 5150 के नीचे न जाए 5150 के नीचे गया तो trend जो है वो reversal हो सकता है जब तक 5150 के उपर है तब तक stock अभी भी bullish है अगला stock है NHL में अभी momentum के साथ जो है कि 6000 के levels भी target से रह सकते अगला stock है coaching CPR अगर मुझे यहाँ पर मेरी जो position से उसको normally profit को book करूँगा क्योंकि यहाँ पर मुझे upside कम लग रहा है retestment जादा लग रहा है क्योंकि हमने क्या देखा past में stock ने यही किया past में stock ने क्या किया stock ने किया है breakout and retest आप देखेंगे breakout retest breakout retest breakout again retest तो breakout and again retest आ सकता है मेरे इसाब से तेजी जो है वो यहाँ पर chances कम है या तो consolidation या फिर correction तो मैं तो यहाँ पर normally profit booking ही करूँगा जब तक मुझे यह stock 2500-2400 के level पर नहीं मिलता almost मैं यहाँ पर अपने जो भी share से उसमें कोई भी fresh entry नहीं दूँगा बाकि आप ले सकते हैं आपका कुछ अलगी यहाँ पर analysis हो सकता है बड़ मेरा analysis यही है कि जब तक मुझे 2400-2400 पर नहीं मिलेगा मैं यहाँ पर entry नहीं लोगा अगला stock है दोस्तों NHPC NHPC में जो short term resistant था ना वो तो यहाँ पर breakout होई चुक है आज क्योंकि market भी pressure में है यह भी बात आपको ध्यान रख नहीं है इरेडा की बात की जाए तो इरेडा में हमें यहाँ पर एक अच्छा जंप दिखा है जब तक 228 के उपर है तब तक कोई problem नहीं है 228 का एक support है जो इरेडा को रोकेगा दोसों की अपनी buying थी हमने profit book किया 250 पर 50% capital से यहाँ से अगर मान लो 5-6% गिरा तो हम अगें लो पे add कर लेंगे मेरा कही न कहीं यह मानना है results company के आने वाल है 12 July को results अच्छे आ सकते हैं और यह stock इस परकार से थोड़ा सा correction दे के again 270 की तरब जा सकता है तो यहाँ पर आपको clearly दिख जाएगा stock ने क्या किया? EMA का support लिया, reversal दे दिया जब जब stock में bottom बनाया एक dip बनाई है तो stock 20% से ज़्यादा नहीं गिरा यहाँ पर bottom बनाया 20% नहीं गिरा यहाँ पर इन सब में गिरावट में stock 20% से ज़्यादा नहीं गिरा है यहाँ पर भी हमें क्या देखने को मिलदा है कि 20% तक गिर चुका है अभी यहाँ पर reversal की तयारी कर रहा है EMA पर support लेके मेरा यह मानना है कि कहीं न कहीं अभी आज जो यह तेजी आई है न यह reversal नहीं है मेरा यह माननना है company quarter 1 के results जो कि 20 दिन बाद आएंगे Q1 के results तक हो सकता है एक range पे consolidate करे Q1 के results के बाद stock rocket बन सकता है यह चीज़े हो सकती है क्योंकि Q1 के results अच्छे भी आ सकते है company के और PE कम होगा PE कम होगा तो value buying आ सकती है Q1 के results तक हो सकता है consolidate करे बट Q1 के बाद बड़ा move possible है क्योंकि ASM से यह बाहर निकलते हैं हमें नजर आ चुका है अगला stock है earcon जैसा कि मैंने सब को बोला भी था earcon में profit booking होगी और वही चीज़े हुई earcon में profit booking होई हमने क्या क्या हमने यही किया 280 पे अपना entry थी 280 पे entry बनाई 330 पे अपना सारा capital निकाल दिया telegram पे भी मैंने आपको update दे दिया आप चाहे तो telegram में भी join हो सकते हो link आपको description में मिल जाएगा earcon में मेरा यह मानना है कि जब तक यह share 300 रूपीज के उपर है तब तक तो कोई बड़ी problem है दि अगर 300 रूपीज के नीचे आया तो क्या होगा यह जो EMA दिख रहा है आपको इस EMA पे support लेगा मतलब 280 पे support लेके अगेन reversal दे देगा अब यहाँ पर earcon में दोस्तो अभी के time मेरा यह मानना है कि कही ना कहीं यह stock थोड़ा सा रुकेगा क्योंकि RVNL में अभी तक इतनी बड़ी गिरावट हुई नहीं RVNL नॉर्मल थोड़ा सा correction दिया अब RVNL कर रुकेगा तो earcon मुझे ऐसा लगड़ा है कही ना कहीं कल एक reversal देगा reversal के बाद अगेन थोड़ा सा correction दिखा सकता है इरcon में fresh buying पहला तो level है तू 310 दूसरा level है 300 तीसरा level है 290 ये तीन level है जहाँ पे हम धीरे धीरे करके आड़ कर सकते हैं एक साथ आड़ हमें नहीं करना है अगला stock के railway का स्निगम RVNL RVNL की बात की जाए बहुत बड़ा jump तिखा इसको capture भी किया आज सुबह सबको high पे निकाला भी है RVNL में important level है 500 यूपीज का अगर stock 500 से उपर टिक जाता है तब तो ठीक है अगर 500 से भी नीचे निकला तो stock के लिए सबसे बड़ा support है 400 पैसर, 400 पैसर से नीचे stock जाना मुस्किल है अगला stock है दोस्तों IRFC बट RVNL में मुझे यहां से upside potential थोड़ी कम दिखरी है हो सकता है कल 2-3% 5% morning में उपर जाए बट उस 5% के चक्कर में हमें नहीं पढ़ना है कोई भी मालो कल 5-6% morning में उपर भी चला जाता है तो वहां पे FOMO में आके अड़े नहीं करना है अगला stock है आपका IRFC IRFC में यहां पर अगर आप IRFC में entry बना रहे हो ना इससे अच्छा better यह है कि IRCON की तरब जाओ क्योंकि IRFC में OFS का डर है इस वज़े से इसके उपर pressure रिख़़ा और यह चीज मैंने आपको पहले भी बोल दी थी IRCON, IRFC इसमें तीनों में अपने telegram के target हीट हो चुके है यहां से मेरा क्या मानना है यहां से मेरा मानना है कहीं न कहीं जब तक यह share 192 के उपर है तब तक तो कोई problem नहीं अगर 192 के नीचे गया तो यह trend line इसके लिए support बनेगा यह trend तो 192 से उपर है तब तक तो यहां पे problem नहीं और 210 पे अपने सारे target sheet हो चुके वहां पे अपने profit को भी book कर लिया long term के लिए company बेटर है बट short term में थोड़ा बहुत आपको consolidation का सामना करना पड़ेगा अगला इश्राख के वारी renewable technology वारी renewable को recently राजस्थान में बहुत बड़ा project मिला है जिसकी वजह से कल अपर circuit लगा जैसे में आपको बोला एक अपर circuit से कुछ नहीं होगा maximum यह share Q1 के results तक क्या करेगा consolidate करेगा अपर circuit lower circuit के बीच में रहेगा Q1 के results का Q1 के results के बाद एक नई दिसा company को हमें देखने को मिल सकती है अगला stock है Tata Power जो कि दोस्तो सबसे बहतरीन share है renewable sector में, power sector में, EV charging station में सबसे better stock है Tata Power में यहाँ पे मेरा view क्या है long term के लिए better है, इस company को सिरुफ long term view के साब से देखिए अगर short term की बात की जाया तो 420 का एक important support है share का अगर 420 के नीचे गया तो EA में का crossover हो जाएगा अभी EA में पे support ले रखा है support है 420, resistant यहाँ पे Tata Power का निकल के आ रहा है 460 अगर 460 के level को break किया, तो Tata Power 500 की तरब जा सकता है बट important 420 के support को भी लेके चल दा है बट मेरा यह मानना है कि इस stock में आप long term purpose के एसाब से SIP की तरब जाईए अगरा stock है दोस्तो अपना IRB infrastructure IRB infrastructure में हमें क्या दिख रहा है momentum अभी भी strong है company ने EMA का downside cross over किया again यहाँ पे EMA की उपर गया मतलब EMA पे and trend line पे support लेके share उपर जा रहा है यह trend line बहुत पुरानी है support लिया jump, support लिया jump, support जम again यहाँ पे support लेके jump दिखा सकता है IRB infrastructure IRB infrastructure एक बहुत बड़ा pattern भी create कर रहा है जो कि almost हम इसे ascending triangle pattern भी मान सकते है बड़ा breakout हो सकता है बट IRB में मेरा यही कहना है कि 60 रुपे का अपना stop loss रहेगा 60, 65 की 64 की entry थी 60 रुपे का stop loss रहेगा target रहेगे यहाँ से 80 रुपेज तक के तो यह मेरा यहाँ पर कुछ view था यह only for education view के साब से दोस्तों अपना यहाँ पर view था Thank you